हेलो फ्रेंड्स, कैसे हो आप लोग? आज का मैच होने जा रहा है प्लेटिनियम वन के अगेंस्ट न्यूजीलैंड प्रीमियम लीग का यह मैच है। तो यहाँ पर हमने टॉस विन किया है और बैटिंग करने का फैसला किया है। भाई एक प्रो प्लेयर के अगेंस्ट ये मैच है और thriller मैच है। तो गाइज़ ये रही हमारी प्लेइंग इलेवन, जिसमें आपको फिन एलन, शेफर्ड देखने मिलेंगे। ये रही अपोनेंट की प्लेइंग इलेवन। ये आते हुए इयन बेल और ब्रूम, दोनों ही बैलेंस बैट्समैन से हम शुरुआत करने वाले हैं। सामने है स्विप्सन, पहली बॉल लेग स्पिन करी थी, एडवांस शॉट खेला है, अटैकिंग शॉट खेला है भाई, और पहली बॉल पे बाउंड्री हासिल करी है। इस बार साइड चेंज करके बॉल करी थी, लेकिन स्ट्रेट में ये शॉट खेला है, फील्डर के सर के ऊपर से बाउंड्री निकाली है। इस बार फिर लेग स्पिन करी थी, फिर एडवांस शॉट खेला है और बैक टू बैक यहाँ पर तीन बाउंड्री आती हुई। तो next over Radha Krishnan, carrom ball करी थी और पीछे की ओर खेला है, जो कि बैलेंस के पास में मौजूद है भाई ये शॉट, और बाउंड्री निकाली है। एक बार फिर उसी दिशा में शॉट खेला है और क्या खूब बाउंड्री आई है। ये ओवर की Last Ball है। इस बार एडवांस खेलना चाहते थे, एज लगी है, जिसके चलते बाउंड्री तो नहीं लेकिन तीन रन ज़रूर मिलेंगे। तो यहाँ पर पावर प्ले हमारा बहुत अच्छा जाता हुआ, थर्टी थ्री रन आए पावर प्ले से। नेक्स्ट ओवर डॉसन करेंगे और यहाँ पर लेग स्पिन समझ के खेला था, कैरम निकली है, एक ही रन मिलेगा। इस बार जीरो पे इस बॉल है और कैरम समझे थे, ये दूसरा निकली है और यहाँ पर बहुत ज़्यादा अर्ली करने के कारण विकेट गया है। थर्टी आठ सर्कल में हमारा कैच पकड़ा गया भाई। शेफर्ड आ चुके हैं बल्लेबाजी के लिए। एक बार फिर कट शॉट खेला है, लेकिन फील्डर डाइव लगाएंगे और कुछ रन अपनी टीम के लिए बचाएंगे। तो कमबैक होता हुआ इस ओवर में अपोनेंट का। बटलर आए फोर्थ ओवर लेकर। पहली बॉल शॉर्ट पिच बॉल थी, अच्छा शॉट खेला है लेकिन यहाँ पर परफेक्ट पे कैच जाता हुआ। ये नाइंसाफ़ी हो चुकी है बेल के साथ, इयन बेल। रॉन्ची करेंगे सामना बटलर का। और यहाँ पर अपर कट खेलना चाहते थे, कट शॉट कनेक्ट नहीं हुआ है। ओवर की फिफ्थ बॉल, इस बार स्ट्रेट में शॉट खेला है और निकल गई है, फील्डर के सर के ऊपर से निकल गई है ये बॉल।
ये ओवर की last ball है। शॉर्ट बॉल करी थी, सामने की ओर उड़ाया है। क्या ही यार शॉट लगाया है। बहुत ही गजब का ये शॉट था। Last over Rashid Khan, legend player आ चुके भाई। और पहली बॉल पे एडवांस खेला है, राशिद को अटैक करना चाहते थे, लेकिन इनके फील्डर की मूवमेंट बहुत तेज़ है, कुछ रन बचाए अपनी टीम के लिए। तो भाई स्कोर इतना अच्छा खड़ा नहीं हो पाया अभी। इस बार लेग स्पिन समझ कर ही खेला था, लेकिन संपर्क इतना खास नहीं, टाइमिंग इतना अच्छा नहीं हुआ है। तो यहाँ पर शेफर्ड की विकेट जाती हुई, रवि बोपारा आते हुए। इस बार वाइट बॉल करी थी, कट शॉट खेला है, लेकिन फील्डर यहाँ भी तैनात, एक ही रन मिलेगा। क्या ही बॉलिंग हो रही है यार अपोनेंट के तरफ से। इस बार साइड चेंज करके बॉल करेंगे और यहाँ पर काफ़ी अर्ली किया है, लेकिन ये कैच छूटा है, ये कैच छूटा है भाई, जिसके चलते यहाँ पर दो रन हमें मिलेंगे। तो 57 रन यहाँ पर हमने बनाए और 58 का टारगेट अपोनेंट को दिया है। तो अपोनेंट की ओर से रदरफोर्ड आते हुए इयन बटलर करेंगे हमारी ओर से पहला ओवर। पहली बॉल ऑफ कटर करिए और क्या ही खूबसूरत शॉट लगाया इन्होंने भाई, बता दिया ये प्रो प्लेयर है। तो ये टारगेट डिफेंस करना थोड़ा मुश्किल होगा। इस बार ऑफ कटर करी थी, मिस हुई है। इस बार स्विंगर बॉल है, इन स्विंग बॉल है और एडवांस खेले, एज लगा है और यहाँ पर दो रन भी चुरा लिए। एक बार फिर ऑफ कटर करिए, ये डॉट होगी भाई, ये फाइनली डॉट होगी। बढ़िया पिचिंग यहाँ पर होती हुई। एक बार फिर ऑफ कटर करेंगे और एक बार फिर डॉट होगी। इस बार गुड लाइन करिए, ओवर पिचिंग जिसे कहते हैं। और यहाँ पर डॉट करवाई और विकेट भी झटकी है, विकेट मिली है भाई रदरफोर्ड की। क्या ही कमाल का ये ओवर गया। और ब्रायन आया अपना सेकंड ओवर लेकर, आउट स्विंग बॉल है और डॉट होगी। बैलेंस बैट्समैन है सामने, जिसका फ़ायदा उठाना चाहते हैं। इस बार स्लोअर बॉल है और टांग पकड़ी थी, बहुत ही गजब की बाउंड्री यहाँ पर निकालते हुए। एलोइट नेक्स्ट बॉल लेग कटर है और इस बार कमाल का हुक खेला है। हम भूल गए थे भाई सामने ब्रूड बैट्समैन है जिसके पास हुक मौजूद है। इस बार आउट स्विंग करेंगे, टांग पकड़ी है, लेकिन क्या खूब खेले भाई यहाँ पर, केएल राहुल वाला शॉट खेला है। और यार मुझे लगता है ये दो सिक्स हमें महंगे पड़ेंगे। नेक्स्ट ओवर राधा कृष्णन करेंगे।
दूसरा करी थी, लेकिन ये अच्छा स्ट्रोक शॉट खेले और दो रन चुरा भी लेंगे। तो भाई ये अटैकिंग खेलने के साथ साथ स्ट्रोक खेलना भी जा, जानते हैं। तो ये होती है प्रो प्लेयर की निशानी। इस बार कैरम बॉल करी थी, गुड लाइन करी थी, लेकिन संपर्क इतना खास और ये जाएगी बाउंड्री के पार। इस बार टॉप स्पिन करी है और एक बार फिर स्ट्रोक खेला है, मजबूर कर रहे हैं हमें गलत बॉल देने के लिए। अपोनेंट की सोच अच्छी है। इस बार ड्रिफ्टर करेंगे, लेकिन इसे पहुंचा दिया है बाउंड्री के बाहर। टीम शेफर्ड भाई क्या ही कमाल की बल्लेबाजी कर रहा है, पूरा मैच अपनी ओर खींच के लिए चले गए अपोनेंट। अब 12 बॉल 20 रनों की ज़रूरत। स्ट्रेट बॉल करी थी, गुड लाइन बॉल थी, इसे भी पहुंचा दिया है बाउंड्री के बाहर। ख़त्म, टाटा बाय बाय। बहुत जल्दी करने की सोच रहे हैं अपोनेंट। इस बार इन स्विंग बॉल है, शॉर्ट बॉल है, एक बार फिर उसी दिशा में शॉट खेलना चाहते थे लेकिन मिस हुआ है। इस बार ऑफ कटर करिए, ओ कमाल का शॉट है, पढ़ लिया था बॉल को कि बाउंसर है और लगा दिया है भाई लॉन्ग ऑन के ऊपर से। इस बार स्ट्रेट बॉल है, टू शॉट बॉल है, लेकिन इस बार हुक शॉट खेला है। क्या एक ही रन मिलेगा? जी हाँ, जी हाँ, यहाँ पर एक ही रन मिलेगा। तो भाई लास्ट ओवर thriller, छः बॉल दस रनों की ज़रूरत। पहली बॉल राउंड विकेट, दूसरा करिए और स्ट्रोक खेलना चाहते थे, मिस हुई है, बॉडी में लगी है। इस बार कैरम करेंगे, साइड चेंज कर लिया हमने। यहाँ पर ऑफ साइड में शॉट खेला ज़रूर है और फील्डर यहाँ पर पकड़ भी लेंगे, लेकिन एक ही रन बचाएंगे। यहाँ पर तीन रन अपोनेंट ने चुरा लिए। चार बॉल सात रन। एक बार फिर कैरम करेंगे, कॉलिन मुनरो है सामने। यहाँ पर कट शॉट लगाने का प्रयास, लेट हुए सीधा फील्डर के हाथों में। ये भाई thriller से भी किलर होते जा रहा है मैच। अब होना तीन, दो बॉलों में सात रन। इस बार जीरो पेस बॉल है, दूसरा करिए। ओ यार ली किया, क्या ये भी कैच होगा? जी हाँ बिल्कुल होगा। और यार ये गेम चेंजिंग ओवर है डॉसन का। अब Last Ball या तो सिक्स होना ड्रॉ के लिए या मैच हम विन कर जाएंगे। चलिए देखते हैं, दूसरा करिए और यहाँ पर अर्ली किया, या कैरम समझ कर खेला था बल्लेबाज ने, जिसके चलते दो ही रन मिलेंगे। तो गाइस ये अनबिलीवेबल मैच है भाई, अनबिलीवेबल विनिंग। ये चार रन से हमने ये मैच जीता है, मुझे खुद बिलीव नहीं हो रहा है क्योंकि हाथ से पूरा मैच निकल गया था। तो कैसा लगा आपको मैच कमेंट करके ज़रूर बताएं। Thanks for watching.